प्रदान मंत्री जी जिन्दगी में कभी कभी ऐसे पल आते हैं जब शब्द खो जाते हैं वाणी थम जाती है शब्री के पास बेर्थे विदुर के पास साग था लेकिन हमारे पास तो आपका स्वागत करने के लिए सिवाए भावनाओं के पुश्मों के कुछ भी नहीं है माननिय प्रदान मंत्री महोदै इस मंच पे परम सद्धे स्वामी अवदेश अनंद गिरी जी परम सद्धे स्वामी कहलासन जी सद्धगुरु रिदेश जी महराज और उत्तर प्रदेश के लोग प्रिये और सशक्त मुख्य मंत्री आदित नाज जी महराज बिराजमान है मैं सब को उनके श्री चर्णों में अपना प्रणाम निवेदित करता हूँ मानिये प्रदार मंत्री जी देश के कौने कौने से आये तमाम संत्वरंद कोई हरिद्वार से पधारा है कोई गुजराद से पधारा है कोई तमिलाडू केरल और आंधर प्रदेश से पधारा है कोई आसाम से आया है कोई देभुमी उत्त्रा खंड और हिमाचर प्रदेश से आया है ये हजारो संतों का जो समू आज इकटा हुआ है ये सनातन धर्म के उस उद्घोश के सपने को साकार करने के लिए इकटा हुआ है वो सपना जो अठारा वर्ष पूर्वेक संकल्प के रूप में हमने देखा था वो सपना जो रिशी मुनी महत्माओं ने त्यागी तपस्यों ने आदिकाल से लेके आज तक देखा के पुराणों का उद्घोश है के जब जब धर्ती पे आधर्म बढ़ता है सज्जनता पर खत्रा उमरता है भगवान कृष्ण का गीता में उद्घोश है के परित्तनाई साधूनाम विनाशाई चदुस्कृताम धर्म संस्थाप नार्थाई संभवामी युगे युगे यदा यदा ही धर्मस ग्यानिर्भवत इभारत अभित्तारम अधर्मस सतदात मैनम सरजाम हैं भगवान कृष्ण का जो गीता में उद्घोश है शिर्मत भागवत के बारवे स्कंद में उल्लेखित है कि जब धर्ती पर धरा पर पाप बढ़ जाएगा अधर्म बढ़ जाएगा तो उस अधर्म का नाश करने के लिए धर्म की पुरश्थापना करने के लिए भगवान हर युग में आया है और हर युग में आएगा इसलिए संस्क्रत का श्लोक श्रीमत भागवत में संभल ग्राम मुखस ब्रहमनस महत्मना भवने विश्णु यशस कल की प्रादूर भविश्चती इसका मतलब है कि भगवान त्रेता में राम के रूप में आयोध्या में आए द्वापर में कृष्ण के रूप में मतुरा में आये और भगवान कली युग में श्री कल की निश्कलंक के रूप में इसी धरा पर अवतरित होंगे मान ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान जहां आता है वो धरा धाम बन जाती है अयोध्या में जितना काम भगवान का आपके हाथ से हुआ ये ऐसा संयोग है जो सनातन धर्म और इस राष्ट की इस धजा को पूरे विश्व में फैलाने का काम फैराने का काम भारत की संस्कृति जो वसुधैव कुटम कम और विश्व बंधूत का संदेश देती है उसको पूरी दुनिया में पहुचाने का काम अगर आज कोई कर रहा है वो भारत के यशश्री प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कर रहे है माननी ये प्रधान मंत्री महोदे ये एक और अधुद संयोग है कि भगवान राम के सारे काज आपके करकमलो दौरा हुए है और आज का ये दिन ये शुबगड़ी जिसे देखने के लिए कितनी ही आँखें जो बंध हो गई ये शुबगड़ी जिसका सपना हमारी कितनी माताओं बेहनों ने देखा और मानीय प्रधान मंत्री जी ये आज इससपना साकार हो रहा है क्यूंकि श्रिकल की धाम की पावन धर्ती पे आपके चरण पड़े हैं हम आपका स्वागत करते हैं हम आपका वन्दन करते हैं हम आपका विन्दन करते है मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले एक बास जरूर कहना चाहता हूँ ये कल की धाम शिकल की धाम जहां भगवान आएगा आज श्री कल की धाम की आधार शिला माननिय प्रधान मंत्री जी के करकवलो द्वारा इस्थापित हो चुकी है अब वो दिन दूर नहीं है जब भारत में रामराजी की पुरोई स्थापनास होने का समय आ चुका है एक बात कहते हुए अपनी वहाणी को विराम दूँगा जब मैं प्रधान मंतरी जी को अमंतर करने गया था तो मुझे नहीं लग रहा था कि प्रधान मंतरी जी मेरे निमंतरन को सुविकार कर रहेंगे लेकिन आप सब संतों के आशिरवाद से तमाम लाखो कροडों भकतों की प्रार्थनाउं से माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेरे निमंत्रन को सुविकार किया माननीय प्रधानमंत्री जी महोदे जब आपकी तरफ से एक ट्वीट आया तो सारे देश के लोग, सारी देश की मीडिया मुझसे लगातार पंद्रा दिन ये पूछती रही कि क्या प्रधानमंत्री जी आएंगे मेरे पास कोई उत्तर न था लेकिन एक उत्तर था उन्होंने पूछा क्या उन्होंने कुछ लिखे दिया है मेरे पास आपका लिखा हुआ कोई पत्र नहीं था मैंने उस उत्तर में सिर्फ इतना कहा जैसे शवरी को विश्वास था कि राम आएंगे जैसे विदुर को विश्वास था कि क्रश्न आएंगे जैसे हमारी आश्था का आधार है कि कल की आएंगे वैसे ही आचार प्रमोद किश्णम को ये विश्वास था कि नरंद्र मोदी जी अपनी बात के पक्ये हैं अपना वचन निभाएंगे मान्ये प्रधान मंत्री जी महोदे भगवान कृष्ण के ज्ञान योग कर्म योग भक्ती योग अगर हम तीनों को एक साथ रखके एक साथ रखके जब हम इवेजन करते हैं तो भगवान कृष्ण के भक्ती योग कर्म योग और ज्ञान योग जब तीनों एक जगे मिलते हैं तो एक तस्वीर बनती है और वो तस्वीर भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की बनती है